आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन है हमारा, state the components of the current account of BOP account. एक बीओपी अकाउंट होता है, उसमें दो पार्ट्स होते हैं, पहला होता है कैपिटल और करंट। करंट के कंपोनेंट्स हमें इस क्वेश्चन में पूछे हैं। Current account of BOP account, इसके क्या पूछे हमें कंपोनेंट्स। पहला आता है export and import of goods, मतलब कि इसका मतलब ये है कि गुड्स के जो भी इंपोर्ट या एक्सपोर्ट हमारे कंट्री या हमारी नेशन के अंदर हुए हैं तो वो बीओपी अकाउंट के करंट अकाउंट में आता है। मतलब कि लेट सपोज कोई गुड हमारे नेशन के अंदर इंपोर्ट हुआ है तो उस केस के अंदर वो क्या होगी, हमारी एक्सपेंस, जो कि बीओपी अकाउंट के करंट अकाउंट में डेबिट साइड पर आएगी। ऑन द अदर हैंड अगर कोई गुड हमने यहाँ से एक्सपोर्ट किया है बाहर तो उस केस के अंदर वो क्या होगी, हमारी इनकम। तो इनकम हमेशा क्रेडिट साइड में आएगी इस सेक्शन के। यह है हमारा पहला कंपोनेंट जिसमें हमारे एक्सपोर्ट और इंपोर्ट किसका हो रहा है, गुड्स का। उसके बाद दूसरा कंपोनेंट आता है हमारा export and import of services. जैसे ही गुड और सर्विस का गुड गुड्स का ऊपर इंपोर्ट और एक्सपोर्ट हो रहा है, वैसे सेकंड कंपोनेंट में हमारा सर्विसेज का एक्सपोर्ट और इंपोर्ट हो रहा है। अगर सर्विस हमने इंपोर्ट कराई है, लेट फॉर एग्जांपल सर्विस एक इनविजिबल आइटम है। सर्विस इंपोर्ट कराने का मतलब है कि हमने दूसरे नेशन से किसी चीज़ की सर्विस ली है, तो वो क्या होगी, हमारी एक्सपेंस, जो कि सेम जैसे हमने ऊपर किया वो भी डेबिट साइड में आएगी। ऑन द अदर हैंड अगर हम बात करें किसी गुड कोई सर्विस हमने दी है दूसरे नेशन को, तो उस केस के अंदर हम उनसे कुछ ना कुछ चार्ज करेंगे, वो चार्ज अमाउंट हमारी इनकम होगी जो कि हमारी क्रेडिट साइड में आएगी। ये थे हमारे दो कंपोनेंट्स। पहले तो सिर्फ अभी ख़त्म नहीं हो रहा है, इसके बाद दो कंपोनेंट्स और हैं। थर्ड कंपोनेंट है हमारा unilateral transfer to and from abroad, मतलब कि वन वे यूनिलेटरल ट्रांसफर का मतलब होता है one way transactions. Let suppose हमने रेमिटेंसेस पे रेमिटेंसेस आई हैं दूसरे कंट्री से हमारे पास, फ्रॉम अदर कंट्रीज, रेमिटेंसेस हमें मिले हैं दूसरी कंट्री से, तो वो क्या होगी हमारी इनकम, तो वो कहाँ पर आएगी हमारे क्रेडिट साइड में। ऑन द अदर हैंड हमने दूसरी कंट्री को पे करा है, लेट सपोज दूसरी कंट्रीज में मान लीजिए कोई नेचुरल डिजास्टर आ जाता है, तो उस केस के अंदर कुछ क-, जैसे हमारी कंट्री ने दूसरी कंट्री को पे किया one way transfer paid to other country, ये होगा हमारा एक्सपेंस जो कि आएगा हमारा डेबिट साइड में। उसके बाद आता है लास्ट कंपोनेंट हमारा करंट अकाउंट का, income receipts and payments to and from abroad. इसका मतलब क्या है, ये सेक्शन में वो सारी की सारी इनकम्स या रिसीट्स इंक्लूड करता है जो कि in the form of interest rent आती है। It includes all the investment income in the form of interest, rent, etcetera. तो ये थे हमारे चार कंपोनेंट्स करंट अकाउंट के। I hope you understand.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।